अफ्रीका, तेज धूप और बेजोड खूबसूर्ती की धर्ती, लेकिन हर साये में खत्रा छुपा है, और बबून जैसा खतरनाक जीव बहुत कम है, आपको जाडियों में कुछ हिलने की आवाज आती है, फिर एकदम से गुर्राने की आवाज से शांति भंग हो जाती है, आ बबून इतने आकरामक क्यों होते हैं? यह एक ऐसा सवाल है जो सदियों से वैग्यानिकों और साहसी लोगों को परेशान करता रहा है, इसका जवाब कई सारे कारणों के जटिल मेल में छिपा है, हार्मोन, सामाजिक गतिशीलता और पर्यावरन का दबाव, यह सभी उनके गुसेल स्वभाव में योगदान करते हैं, इंसानों की तरह बबून में भी टेस्टोस्टेरोन का स्तर बढ़ जाता है, एक हार्मोन जो आकरामकता से जुड़ा है, खासकर नर में, यह उच्छाल विशेश रूप से संभोग के मौसम के दौरान होता है, जब मादाओं के लिए प्रतिसपर्धा अपने चरम पर होती है, लगातार खत्रे के बीच एक साथी के लिए होड के दबाव की कल्पना करो, यह तो विस्फोटक टकराव का नुस्खा है, लेकिन आकरामकता सिर्फ हार्मोन के बारे में नहीं है, यह तो जीनसे की एक तरकीब भी है, बबू और अपने बच्चों को शिकार बनने से बचाने का एक तरीका, जंगल में हर दिन जैनसे की जंग होती है, और बबून इस लड़ाई के माहिर होते हैं, बबून बहुत ही सामाजिक प्राणी होते हैं, जो टुकडियों नामक जटिल समूहों में रहते हैं, इन टुकडियों का आकार कुछ व्यक्तियों से लेकर सौ से भी अधिक हो सकता है, एक सख्त सामाजिक पदानुक्रम हर बातचीत को निर्धारित करता है, प्रमुख नर जो अकसर सबसे बड़े और सबसे आकरामक होते हैं, राज करते हैं, ये अल्फा नर शारीरिक कोशल और धमकी के मेल से अपनी स्थिती बनाए रखते हैं, उनके पास भोजन, साथी और आराम करने के लिए सबसे अच्छी जगहों तक प्रात्मिक्ता पहुंच होती है, चुनौती देने वालों का सामना तेज और क्रूर बल से होता है, ये पदानुक्रम टुक्डी के भीतर व्यवस्था बनाए रखने के लिए आवश्चक है, पदानुक्रम टुक्डी के बहे। वे जमीन और पेडों दोनों पर आश्चर्य जनक गती से आगे बढ़ सकते हैं। उनकी लंबी भुजाएं और शक्तिशाली पैर उन्हें उत्तोलन और शक्ति प्रदान करते हैं। भाग पांच जंगली का सम्मान बाबूनों के साथ सह अस्तित्व ऐसी दुनिया में जहां वन्य जीवों के आवासों पर मानव अतिक्रमन बढ़ रहा है, यह सीखना पहले से कहीं अधिक महत्वपूर्ण है। कि बबून जैसे जीवों के साथ शांती पूर्वक सह अस्तित्व कैसे बनाया जाए। उनके स्थान का सम्मान करना महत्वपूर्ण है। कभी भी बबून के पास न जाए। उन्हें दूर से देखें और उन्हें कभी भी खाना खिलाने की कोशिश न करें। यदि आप जंगल में किसी बबून का सामना करते हैं तो इन सुझावों को याद रखें। अपनी जगह पर डटे रहो। अपनी पीठ न फेरें और नहीं भागें। आँख से संपर्क बनाएं लेकिन आक्रामक तरीके से घूरने से बचें। अपनी बाहों को उपर उठाकर खुद को बड़ा दिखाएं। और सबसे महत्वपूर्ण बात धीरे-धीरे और शान्ती से पीछे हटें। शिक्षा महत्वपूर्ण है। बबून के व्यवहार को समझने से संघर्षों को कम करने और सह अस्तित्व को बढ़ावा देने में मदद मिल सकती है। उनकी सीमाओं का सम्मान करके हम उनके और अपनी सुरक्षा को सुनिश्चित कर सकते हैं। वे अफ्रीकी पारिस्थिती की तंत्र का एक महत्वपूर्ण हिस्सा हैं और उनकी उपस्थिती हमारे ग्रह की जैव विविधता को सम्रिध करती है। भाग 6 बबून सामान्य ग्यान इन प्राइमिट्स के बारे में मजेदार तथ्य। क्या आप जानते हैं कि बाबूनों की याददाष्ट अविश्वसनिय होती है। वे जटिल सामाजिक संबंधों को याद रख सकते हैं और यहां तक की उन व्यक्तियों को भी पहचान सकते हैं जिन्हें उन्होंने वर्षों से नहीं देखा है। यह सही है। उनकी याददाष्ट आपके विचार से कहीं अधिक तेज होती है। और यहां एक और मजेदार तथ्य है। बबून विशेशज संचारक होते हैं। वे एक दूसरे को संदेश देने के लिए स्वरों, चेहरे के भाव और शारीरिक भाशा की एक जटिल प्रणा विश्वसनीय रूप से प्यारे होते हैं। वे मुलायम, भुलककडफर और बड़ी, जिज्यासु आँखों के साथ पैदा होते हैं। वे अपने दिन, अपनी माँ और टुकडी के अन्य सदस्यों से बबून जीवन की रस्यों को खेलने, तलाशने और सीखने में बिताते ह वे एक अनुसमारक हैं कि सबसे आकरामक जीवों का भी एक मालेम पक्ष होता है।